हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? मुझे पता है कि आप लोग घबराए हुए होंगे और ख़ास तौर पे वो लोग जो अभी इस क्रिप्टो दुनिया में नए आए हैं, क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि कल रात से जो है मेरे टेलीग्राम पे इतने ज़्यादा मैसेज आए कि सर ये क्यों dump हो रहा है, ये प्राइस कहाँ तक जा सकती है, कितना dump हो सकता है, अब कब अप होगा और जो हमने Altcoin ले रखा है उसका हमें क्या करना है। तो मैंने सोचा कि एक वीडियो बना देता हूँ जिसमें आपकी सारी इंक्वायरी, जैसे कि bitcoin dump क्यों हो रहा है, इसका सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस क्या है और जो हमने Altcoin ले रखा है उसका क्या करना है, तो उस पर एक वीडियो बना देता हूँ, जिससे कि आपकी जो भी इंक्वायरी है उसका जवाब आपको इस वीडियो में मिल सके। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। मैं देख रहा हूँ कि आप लोग जो वीडियो को पूरा नहीं देखते हैं, तो प्लीज़ अगर वीडियो को आप देखना स्टार्ट कर रहे हैं तो उसको पूरा देखिए बिना स्किप किए, जिससे कि आपको जो है पूरी जानकारी मिल सके। आधी अधूरी जानकारी लेके कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। ठीक है, और अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जाके आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारा टेलीग्राम चैनल है उसको भी जाके आप ज्वाइन कर लीजिए। और जो है दोस्तों हमारे इस चैनल पे बिटकॉइन न्यूज़ और बिटकॉइन में ट्रेडिंग कैसे करना है, इन सभी चीज़ों से संबंधित आपको जो है वीडियोस मिल जाएगी। तो चलिए वीडियोस को शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे होंगे कि कुछ दिनों से जो है बिटकॉइन जो है एक ग्यारह हज़ार पाँच सौ चार सौ से लेके बारह हज़ार के बीच में जो है रुका हुआ था। ठीक है, और जो है बारह हज़ार टच करके फिर जो है डाउन आने लग रहा था, उतने पे जो है प्राइस लगभग चौदह अगस्त से जो मैं देख रहा था वो रुका हुआ था। ठीक है, तो अचानक जो है कल ऐसा क्या हो गया कि जो है बिटकॉइन का प्राइस देखिए कैसे जो है एकदम dump हो गया। ठीक है, तो ये जो dump एंड पंप जो है अभी जो हमारे जो नए जो दोस्त लोग जुड़े हैं बिटकॉइन में, उनके लिए बहुत ही भयावह दृश्य होगा, क्योंकि वो कभी ऐसा देखे नहीं होंगे। तो दोस्तों जो पुराने हमारे जो दोस्त लोग जुड़े हुए हैं उनके लिए नॉर्मल बात होगी, क्योंकि वो बहुत ही सिचुएशन देख चुके होंगे। 2017 से लेके जब से मैं भी जुड़ा हूँ तो मैं ऐसा सिचुएशन बहुत बार देख चुका हूँ, तो उसमें ज़्यादा टेंशन लेने वाली बात नहीं है। बस आप जो है अपने मनी मैनेजमेंट को करके रखें। अब मनी मैनेजमेंट क्या है इस पर भी मैं एक वीडियो बना दूँगा अगर आप लोग बोलेंगे तो। तो मनी मैनेजमेंट अगर आप रखते हैं तो आपको जो है ये सब जो अप डाउन होता है इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। और दोस्तों अगर आप जो है टेन परसेंट ट्वेंटी परसेंट एक दिन में प्रॉफिट अगर सोच सकते हैं तो कहीं ना कहीं डाउन ट्रेंड भी तो आप सोच ही सकते हैं। तो ज़्यादा घबराने वाली बात नहीं है। बस आपका जो पोर्टफोलियो है जितना भी अगर पॉइंट वन बिटकॉइन है, वन बिटकॉइन है, तो उसका जो है मनी मैनेजमेंट करके ज़रूर रखिए। ठीक है, जिससे कि आपको जो है ऐसा कोई सिचुएशन आती है तो ज़्यादा आपको कुछ फ़र्क नहीं पड़ने वाला। ठीक है, अब मैं आपको बता देता हूँ कि कारण क्या है। मुझे तो दो कारण लग रहा है कि जो इतना बड़ा dump आया है तो उस उसका जो रीज़न है मैं आपको बता देता हूँ कि सबसे पहला रीज़न ये है कि जो cme gap, अब cme gap क्या है शायद इसके बारे में बहुत सारे दोस्तों को नहीं पता होगा। तो cme gap का सबसे पहले मैं फुल फॉर्म बता देता हूँ, शिकागो मर्चेंटाइल एक्सचेंज। अब इसका क्या है कि जैसे एक cme gap मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये जो दो तीन आपको पॉइंट दिख रहा होगा cme gap का, तो ये जो गैप है, यह जो गैप है कभी ना कभी जो है फिलअप ज़रूर होता है। जो प्रेजेंट टाइम में अभी cme gap है वो लगभग 97 का जो रेंज है उस रेंज पे है अभी जो प्रेजेंट टाइम में जो cme gap है। तो जो बड़े बड़े ट्रेडर हैं उनको यह उनके दिमाग में ज़रूर रहता है कि आज हो चाहे कल हो या कभी भी हो, चाहे एक दिन में हो चाहे दस दिन में हो चाहे एक महीने में हो, जो ये cme gap अभी प्रेजेंट टाइम है 97 पे, तो यह जो है कभी ना कभी फिलअप ज़रूर होता है। तो जो ये dump थोड़ा सा स्टार्ट हुआ हो ना, तो सबके माइंड में ये आ गया, जितने ट्रेडर हैं, देखिए जो है कॉइन ग्राफ में आर्टिकल भी आ गया है कि जो जितने ट्रेडर हैं उनके दिमाग में ये आ गया जो ये जो अभी डाउन ट्रेंड आ रहा है यह कहीं ना कहीं जो cme gap तक जो है ज़रूर जाएगा। तो cme gap 97 है तो वहाँ वहाँ तक ना जाके थोड़ा सा अप हो गया है। तो अभी भी लोगों के मन में ये ज़रूर है कि जो है हो सकता है कि 97 को जो है ज़रूर ये टच करेगा, जो हमारा बिटकॉइन डाउन ट्रेंड में आ रहा है। तो सबके माइंड में यही चल रहा है कि cme gap को टच ज़रूर करेगा। तो अगर देखा जाए तो 97 98 के करीब ही जो मेजर सपोर्ट है, तो अगर उसको तोड़ देता है तो फिर जो हम 90, 88 या 85 के करीब आ जाएंगे। तो इस पर ज़रूर आप ध्यान रखिएगा कि जो अभी 97 98 का जो सपोर्ट है यहाँ पे अगर आता है तो इस पे जो है आप स्टॉप लॉस तगड़ा लगा रख सकते हैं, क्योंकि इसके बाद जो सीधे आपको 88 पे मिलेगा जो मेजर सपोर्ट अगर मैं, मैं देखूँ तो। और दूसरा बड़ा कारण मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों कि जितने भी जो कंपनीज हैं और जो, जो भी इन्वेस्टर हैं उनका जो है माइंड में ज़रूर ये चल रहा था कि जो बिटकॉइन को जो हम अंडर जो है दस हज़ार डॉलर के नीचे जो हम इसको एक्यूमुलेट करें। तो कहीं ना कहीं ये भी बहुत बड़ा कारण हो सकता है कि जो हम बड़े-बड़े वेल्स हैं वो जो है dump किए हैं कि उसको जो है हम बिटकॉइन को जो है दस हज़ार के नीचे जो है एक्यूमुलेट कर सकें। तो ये भी बहुत बड़ा कारण हो सकता है जो मुझे लगता है कि bitcoin dump होने का। और जो है अभी प्रेजेंट टाइम में मैं आपको जो है सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बता देता हूँ बिटकॉइन का। चलिए चार्ट पे लेके चलता हूँ मैं। तो दोस्तों ये हम ट्रेडिंग व्यू पे जो है वन डे का चार्ट पे आ गए हैं और ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पे जो है आपको cme gap दिख रहा होगा, ये जो आपको नीचे यहाँ पे तो कहीं ना कहीं जो है अभी जो प्राइस चल रहा है एक हज़ार सॉरी दस हज़ार दो सौ पंचानवे और जो cme gap जो है वो लगभग अंठानवे से संतानवे सौ के बीच में है, यहाँ पे आप दिख रहा होगा यहाँ पे। तो उम्मीद यही की जा रही है कि हो सकता है कि इसको ज़रूर टच करेगा और मैं तो यही कहूँगा कि इसको टच ना करे, क्योंकि अगर इसको टच कर लिया तो अगर इसको तोड़ता है तो नीचे चला जाएगा बिटकॉइन। तो कहीं ना कहीं जो एक सपोर्ट भी ये बना हुआ है। अभी मैं आपको इसका सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बता देता हूँ, चार्ट को थोड़ा सा और बड़ा कर लेता हूँ। तो दोस्तों ये वन वीक का चार्ट खुल गया है। तो आप ये देख रहे होंगे जो ये जो क्या नाम है ऑरेंज कलर का जो लाइन गया हुआ है, यही जो cme gap भी है और यही जो हमारा सबसे बड़ा जो मेजर सपोर्ट कहेंगे ये सपोर्ट भी है लगभग 97 और 98 के बीच में। तो अगर इसको जो तोड़ देता है तो सीधे हम लोग को बिटकॉइन जो है यहाँ नज़र आएगा लगभग जो है ये आप देख सकते हैं 88 और जो है 85 के करीब। तो ये जो ठीक नहीं होगा कहीं ना कहीं हमारे लिए। तो इस वजह से जो है हम तो यही कहेंगे कि अगर cme gap को जो है इसको फिलअप करना ही है तो 97 पे आके बाउंस बैक चला जाए। और बाकी जो है मुझे लगता है कि अभी जो है हज़ार दस हज़ार दो सौ से लेके दस हज़ार पाँच सौ के बीच में जो है ये साइड वे में चलता रहेगा, ठीक है। और जो हमारे जो बिट जो Altcoin लिए हुए हैं हमने वो जो है कहीं ना कहीं धीरे धीरे रिकवर करेंगे। और रेजिस्टेंस की बात कर दूँ मैं तो रेजिस्टेंस आप ये देख सकते हैं यहाँ पे वही जो है अभी दस हज़ार पाँच सौ और छः सौ को अगर तोड़ता है तो फिर से जो हम इसको जो है बारह हज़ार पे देख सकते हैं। तो दोस्तों ज़्यादा टेंशन लेने वाली बात नहीं है, जब तक जो है 97 को जो है नीचे जो है जब तक तोड़ नहीं लेता तब तक आपको ज़्यादा घबराने की जरूरत नहीं है। और जो भी आपके Altcoin पड़े हुए हैं जो भी मैंने आपको सजेस्ट किए हैं जैसे आई ओ एस टी और जो है C T S I और ओ एक्स टी और जो भी कॉइन पे मैंने रिव्यू किया है तो उनमें जो न्यूज़ बेस्ड कॉइन है उनको जो आप होल्ड कर सकते हैं। और अगर आपका जो स्टॉप लॉस हिट हो गया है तो स्टॉप लॉस से भी डाउन में जो अगर प्राइस आता है तो आप उसको एक्यूमुलेट करिए, क्योंकि जो है वो जल्द ही रिकवर होंगे। जैसे ही जो है बिटकॉइन अपना एक प्राइस पे सेटेबल हो जाएगा तो जो है वो रिकवर हो जाएंगे, तो ज़्यादा टेंशन लेने वाली बात नहीं है। और स्टॉप लॉस कैसे लगाना है यह भी आपको वीडियोज़ में नीचे हमारे मिल जाएगा, तो उसको आप ज़रूर देख लीजिएगा। और जो अगर आपको और भी वीडियो चाहिए जैसे कि सी एम ई क्या होता है, cme gap क्या होता है और मनी मैनेजमेंट कैसे करना है, इन दोनों तीनों पर अगर आपको और भी वीडियो चाहिए तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और बाकी जो हमने जो कॉइन्स लेके रखे हुए हैं अगर वो न्यूज़ बेस्ड हैं तो उनको आप होल्ड करके रख सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको जो समझ में आ गया होगा, जो भी चीज़ मैंने आपको बताया, तो ज़्यादा टेंशन लेने वाली बात नहीं है, ये सब चीज़ें अप और डाउन चलते रहते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिए, नीचे कमेंट करिए और जो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करिए जो भी अभी घबराए हुए हैं। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए और सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय हिंद।